जी कैफ थ्री बिजनेस लॉ के लेक्चर नंबर थ्री का आगाज करते हैं। चैप्टर 11 हम स्टडी कर रहे हैं। कल के लेक्चर में हमने फीचर्स ऑफ कंपनी के बारे में स्टडी किया था। इंट्रोडक्टरी लेक्चर था हमारा, जिसमें हम देखा, हमने सीखा कि कंपनी क्या होती है और इसके फीचर्स क्या हैं। आज के लेक्चर में हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंपनीज को स्टडी करने जा रहे हैं कि कंपनीज एक्ट के मुताबिक डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंपनीज क्या हैं और हर कंपनी की डेफिनेशन भी सीखेंगे, यानी जिस टाइप ऑफ कंपनी के बारे में अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे उसकी डेफिनेशन भी साथ सीखेंगे। अच्छा, और ये आई कैप के जो स्टडी टेक हम राइस की बुक में लर्निंग ऑब्जेक्टिव 2 है चैप्टर 11 का, और आई कैप की बुक के लिहाज से चैप्टर 11 ही है और उसमें सेक्शन 2 है। सेक्शन 2 के अंदर आगे सब सेक्शन है 2.1, 2.2, 2.3। ये जितना भी सेक्शन 2 है ये सारे का सारा इसी कंसेप्ट से रिलेट करता है। हाँ, इसके साथ कुछ क्वेश्चंस भी हैं जो कि आई कैप की बुक में भी हैं और राइज वाली बुक में भी है। इन क्वेश्चंस के ऊपर जो डिस्कशन होगी वो आपको एक अलग लेक्चर के जरिए से प्रोवाइड की जाएगी, ताकि आप जितने कंसेप्ट्स हैं वो पहले कंसेप्ट सारे समझ लें इस लेक्चर में, फिर इसके बाद क्वेश्चंस को एक दफा खुद प्रैक्टिस करें और खुद प्रैक्टिस करने के बाद आप फिर उनको आप उनकी डिस्कशन आपको प्रोवाइड की जाएगी, ताकि आप अपने अटेम्प्ट किए हुए क्वेश्चंस को कंपेयर कर सकें डिस्कशन के साथ कि क्या आपने सही लाइन पे क्वेश्चन अटेम्प्ट किया कि नहीं किया। और ये जहन में रखिएगा, रिटन फॉर्म में अगर आप इस अटेम्प्ट में पास होना चाहते हैं, रिटन फॉर्म में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किए बगैर आपने डिस्कशन को नहीं देखना। ये लेक्चर को दो हिस्सों में डिवाइड करने का मकसद यही है कि पहले आप सारे कंसेप्ट समझें, फिर खुद से प्रैक्टिस करें क्वेश्चंस की, और उसके बाद डिस्कशन वाला हिस्सा देखें लेक्चर का। तो चलते हैं हम कंसेप्ट की तरफ। अच्छा, टाइप्स ऑफ कंपनीज को समझने से पहले ये समझ लीजिए कि हम टाइप्स ऑफ कंपनीज को समझ क्यों रहे हैं। वो इसलिए इस कंसेप्ट को समझना इसलिए जरूरी है कि कंपनीज एक्ट में डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंपनीज को डिस्कस किया गया है और आगे चल के जो कंपनीज एक्ट रूल बताता है, यानी जो कंपनी लॉज में रूल लिखे हुए हैं, वो जब रूल्स बताते हैं तो मेंशन करते हैं कि भाई ये वाला रूल इस तरह की कंपनीज के लिए है, दूसरी कंपनीज के लिए रूल नहीं है। ये ये वाली प्रोविजन इन इन कंपनीज पे अप्लाई होगी, इन इन कंपनीज पे अप्लाई नहीं होगी। अक्सर रूल्स के आगे लिखा होता है। कंपनी लॉज की कुछ प्रोविजन ऐसी है, कुछ रिक्वायरमेंट ऐसी है जो सारी की सारी कंपनीज पे अप्लाई होती हैं, और कुछ रिक्वायरमेंट ऐसी हैं जो कि कुछ कंपनीज पे अप्लाई होती है, कुछ कंपनी पे अप्लाई नहीं होती। और अब मैं आपको बताता हूं पहली बड़ी रीजन स्टूडेंट्स की लॉ में फेल होने की, ये आपने लिख लेना है। लॉ में फेल होने की पहली बड़ी रीजन ये है कि स्टूडेंट जब रिक्वायरमेंट्स को पढ़ते हैं, रिक्वायरमेंट तो उन्हें याद रह जाती है कि क्या कह रहा है, लेकिन ये याद नहीं रहता कि कौन सी टाइप ऑफ कंपनी पे ये रिक्वायरमेंट अप्लाई हो रही है। और जब केस स्टडी में वो टाइप ऑफ कंपनी मेंशन करके पूछता है बताओ ये रिक्वायरमेंट इस कंपनी पे अप्लाई होती है कि नहीं, तो स्टूडेंट समझते हैं ये रिक्वायरमेंट तो हमने पढ़ी है तो अप्लाई हो रही है, हालांकि वो उस टाइप ऑफ कंपनी में अप्लाई नहीं हो रही होती।
इसीलिए याद रखें, सबसे बड़ी रीजन जो पहली आपको रीजन बताई मैंने लॉ में फेल होने की स्टूडेंट्स ये, ये नहीं कि वो पढ़ते नहीं है, नहीं पढ़ते हैं, लेक्चर्स भी अटेंड करते हैं, लेकिन एग्जामिनर की रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक तैयारी नहीं कर पाते। वो कैसे तैयारी होगी? आइंदा आपने कोई भी रिक्वायरमेंट, लॉ की रिक्वायरमेंट जिसको सीखना है ना, तो आपको पता होना चाहिए, ये इस वाले कंसेप्ट के बाद ये पता होना चाहिए कि ये रिक्वायरमेंट किस तरह की कंपनीज पे अप्लाई होती है और बाकी कंपनीज पे अप्लाई नहीं होती, ताकि एग्जाम में केस स्टडी डिस्कस करते हुए आपको प्रॉब्लम ना हो, क्लियर हो कि ये इस कंपनी पे अप्लाई होगी कि नहीं। तो टाइप्स ऑफ कंपनीज को अंडरस्टैंड करते हैं। सबसे पहले हमने सीखना है difference between body corporate and company, यानी टाइप्स ऑफ कंपनी से पहले कह रहा है लफ्ज, दो लफ्ज है, बॉडी कॉर्पोरेट और कंपनी, इनमें फर्क सीख लो। अच्छा, बॉडी कॉर्पोरेट और कंपनी में फर्क क्या, सॉरी सिमिलरिटी क्या है, फर्क तो सीखेंगे, पहले सिमिलरिटी क्या है। सिमिलरिटी ये है कि ये दोनों का सेपरेट लीगल स्टेटस होता है। कंपनी भी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका अपने ओनर से सेपरेट लीगल स्टेटस है, बॉडी कॉर्पोरेट भी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका सेपरेट लीगल स्टेटस है। देखिए नाम ही लफ्ज कॉर्पोरेट है तो इसका मतलब है कॉर्पोरेट मींस इसका सेपरेट कॉर्पोरेट स्टेटस है, लीगल स्टेटस है। और बॉडी मींस, बॉडी कहते हैं एसोसिएशन पर जब कुछ लोग मिल जाते हैं उसे कहते हैं बॉडी। तो बॉडी कॉर्पोरेट मींस ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसका अपना अलहदा सेपरेट लीगल स्टेटस है। अच्छा, तो कंपनी का भी तो सेपरेट लीगल स्टेटस होता था, क्या ऐसा पॉसिबल है कि कंपनी के अलावा कुछ ऑर्गेनाइजेशन हो जिनका सेपरेट लीगल स्टेटस है? कंपनी का तो होता ही होता है, कल हमने सीख लिया। क्या कंपनी के अलावा कुछ और ऑर्गेनाइजेशन का सेपरेट लीगल स्टेटस हो सकता है? इसका जवाब है यस। ठीक है, और जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनका सेपरेट लीगल स्टेटस होता है उन्हें कहते हैं बॉडी कॉर्पोरेट। यानी बॉडी कॉर्पोरेट एक जेनेरिक टर्म है, जनरल टर्म है, कंप्रीहेंसिव टर्म है, जिसका मतलब क्या है, कंसेप्चुअली इसका मतलब यह है ऐसा इदारा, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसका सेपरेट लीगल स्टेटस हो। अब इसकी जो प्रॉपर डेफिनेशन है उसमें तीन तरह की ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र करता है लॉ। लॉ कहता है ये तीन तरह की ऑर्गेनाइजेशन का सेपरेट लीगल स्टेटस होगा, पहले, दूसरी, तीसरी। पहले कौन सी ऑर्गेनाइजेशन का सेपरेट लीगल स्टेटस होगा? कंपनी का। ऐसी कंपनी जो इनकॉर्पोरेट है पाकिस्तान में under company law. Company law, company law किसको कहते हैं? ऐसे लॉज को जो कंपनी से रिलेट करते हैं। जैसे इस वक्त जो लॉ कंपनी से रिलेट करता है वो है कंपनीज एक्ट 2017। कंपनीज एक्ट 2017 कब आया? 2017 में लिखा हुआ है नाम में। क्या कंपनीज एक्ट 2017 आने से पहले कंपनीज रजिस्टर नहीं हुआ करती थी? कंपनीज काम नहीं बिल्कुल करती थी। वो किस लॉ में? वो कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984। और कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 आने से पहले कौन सा लॉ था? कंपनीज एक्ट 1913, 1913। तो इस तरह कंपनी लॉ का, कंपनी लॉ का मतलब है हर वो लॉ जो कंपनी से रिलेट करता है, उनकी इनकॉर्पोरेशन से, उनके ऑपरेशन से रिलेट करता है। ये चूंकि लॉ चेंज होते रहते हैं तो पहले कभी कंपनीज एक्ट 1913 होता था, फिर उन्नीस सौ चौरासी आया, अब 2017 का है। तो कंपनी लॉ के अंदर हर तीनों लॉज आ जाते हैं।
तो बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसका सेपरेट लीगल स्टेटस है। इसमें सबसे पहली एग्जांपल है ऐसी तमाम कंपनीज जो पाकिस्तान में किसी भी कंपनी लॉ के अंडर रजिस्टर्ड है, वो कंपनी भी है, वो बॉडी कॉर्पोरेट। देखिए बॉडी कॉर्पोरेट में रखिएगा, कंप्रीहेंसिव टर्म है, बड़ी कैटेगरी है, इसके अंदर छोटी तीन कैटेगरीज हैं। बॉडी कॉर्पोरेट में तीन तरह की एंटिटीज या ऑर्गेनाइजेशन आती है। एक कंपनी जो कि हम पढ़ने जा रहे हैं, कंपनी से मुराद क्या है? ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसका सेपरेट लीगल स्टेटस होता है और वो कंपनी एक्ट के मुताबिक रजिस्टर्ड है, कंपनी लॉ के मुताबिक पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है, यह है कंपनी। इसका मतलब है कंपनी एक टाइप है बॉडी कॉर्पोरेट की। क्या ऐसा पॉसिबल है कि कोई और भी ऑर्गेनाइजेशंस हों, उनका सेपरेट लीगल स्टेटस तो हो, लेकिन वो यानी बॉडी कॉर्पोरेट हो लेकिन कंपनी ना हो, है ना? सोचिए जरा, जो इंडिया में कंपनी रजिस्टर्ड हुई है इंडिया के कानून के मुताबिक, और फर्ज कीजिए वो पाकिस्तान में कोई ब्रांच वगैरह है इसकी, बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना, इंडिया की तो चलिए आपको एग्जांपल्स कम मिलेगी, हमारे ताल्लुकात कुछ इस तरह के हैं, यूएसए की, यूके की, फॉरेन कुछ इस तरह की जो, अ, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आपको उनका कोई ब्रांच ऑफिस मिल जाएगा, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल माइक्रोसॉफ्ट का अगर कोई पाकिस्तान में ऑफिस है, अब वो तो यूएसए के कानून के मुताबिक रजिस्टर्ड है, ठीक है, पाकिस्तानी कानून के मुताबिक रजिस्टर्ड नहीं है। हम क्या पाकिस्तान में रहते हुए उसे कह सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट पाकिस्तान के कानून के मुताबिक एक कंपनी है? कंपनी का लफ्ज उसके लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, हालांकि वो कंपनी बिल्कुल है, लेकिन कंपनी किस लॉ के मुताबिक है? यूएसए के फॉरेन लॉ के मुताबिक। पाकिस्तान में सिर्फ हम उसको कंपनी कहते हैं जो पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड हो, कंपनी पाकिस्तान की कंपनी लॉ के मुताबिक। ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो पाकिस्तान नहीं किसी दूसरे मुल्क के कानून के मुताबिक रजिस्टर्ड है और वो पाकिस्तान में काम कर रही है, उन्हें हम कंपनी नहीं कहते, उन्हें हम कहते हैं बॉडी कॉर्पोरेट, ठीक है, वो बॉडी कॉर्पोरेट है, ठीक है। यानी बॉडी कॉर्पोरेट में एक वो कंपनी आई जो पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है, एक वो कंपनी जो पाकिस्तान से बाहर रजिस्टर्ड है लेकिन किसी वजह से पाकिस्तान में काम कर रही है, वो ब्रांच वगैरह पाकिस्तान में बिजनेस कर रहे हैं, ऐसे होता है। अच्छा, क्या ऐसा पॉसिबल है चले कि कोई ऑर्गेनाइजेशन एंटिटी पाकिस्तान में ही रजिस्टर्ड हो लेकिन कंपनी लॉ में नहीं, किसी और लॉ में, और उसका सेपरेट लीगल स्टेटस हो? यस, ये भी पॉसिबल है। ये भी पॉसिबल है कि एक एंटिटी जो कि बॉडी कॉर्पोरेट है, जिसको गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, एनी एंटिटी जो उसको गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिया कि ये बॉडी कॉर्पोरेट है, तो वो बॉडी कॉर्पोरेट कहलाएगी। और इसकी एग्जांपल खासतौर पे एक और एग्जांपल है, एक कोऑपरेटिव सोसाइटीज। कोऑपरेटिव सोसाइटी, यहां पे पॉज कीजिएगा सर।
तो तीसरी जो कैटेगरी है बॉडी कॉर्पोरेट की, वो ऐसी एंटिटीज या ऑर्गेनाइजेशन है जो कि बॉडी कॉर्पोरेट के तौर पे, अ, जिन्हें बॉडी कॉर्पोरेट डिक्लेयर कर दिया गया अंडर एनी अदर लॉ, किसी भी और लॉ के मुताबिक। यानी इसकी एग्जांपल है जैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, उसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के एक्ट के लॉ के मुताबिक क्रिएट किया गया, रजिस्टर्ड किया गया है। अब वो कंपनी लॉ के मुताबिक नहीं बल्कि अपने अलहदा से किसी और लॉ के मुताबिक क्रिएट हुई है, लेकिन उसके लॉ के मुताबिक वो भी बॉडी कॉर्पोरेट है। इसका मतलब ये हुआ कि बॉडी कॉर्पोरेट बनने के लिए लाजमी नहीं कि सिर्फ और सिर्फ कंपनी लॉ में ही रजिस्टर्ड होना पड़े, बल्कि कि पाकिस्तान में किसी और लॉ के अंडर भी रजिस्टर्ड होके बॉडी कॉर्पोरेट बना जा सकता है। ठीक है, तो ये बॉडी कॉर्पोरेट की तीन एग्जांपल है। फिर सुन लीजिए कंसेप्ट क्या है। बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब है ऐसी एंटिटीज ऑर्गेनाइजेशन जिनका सेपरेट लीगल स्टेटस होता है। बॉडी कॉर्पोरेट में कितनी चीजें शामिल है? तीन चीजें शामिल है बॉडी कॉर्पोरेट में। पहली, वो कंपनीज जो पाकिस्तान में कंपनी लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड है, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो पाकिस्तान में कंपनी लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड है वो बॉडी कॉर्पोरेट है। और कंपनी लॉ का मतलब क्या है कि, अ, companies act 1913, companies ordinance 1984, companies act 2017। Body corporate की दूसरी एग्जांपल क्या है? ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो कंपनी लॉ में नहीं किसी और लॉ में रजिस्टर्ड है और उन्हें बॉडी कॉर्पोरेट डिक्लेयर कर दिया गया है। इसकी एग्जांपल क्या है? इसकी एग्जांपल है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, या और भी एग्जांपल हो सकती है, एक ही काफी है। अच्छा, और तीसरी एग्जांपल क्या है? ऐसी एंटिटी या ऑर्गेनाइजेशन जो पाकिस्तान से बाहर के किसी कानून में रजिस्टर्ड है, ठीक है, बाहर, पाकिस्तान से बाहर, वो भी बॉडी कॉर्पोरेट है। तो हमारी बॉडी कॉर्पोरेट में तीन एग्जांपल्स आ गई। बॉडी कॉर्पोरेट तीन तरह की एंटिटीज को इंक्लूड करता है। पहले वो एंटिटीज जो पाकिस्तान में कंपनी लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड है, दूसरी वो एंटिटीज जो पाकिस्तान में किसी दूसरे लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड है और उन्हें बॉडी कॉर्पोरेट का स्टेटस दिया गया, जैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। और तीसरी ऐसी कंपनी जो पाकिस्तान में नहीं किसी फॉरेन लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड है और पाकिस्तान में काम कर रही है। अब ये तीन बट, इस तीनों टाइप्स में से ये तीनों बॉडी कॉर्पोरेट तो हैं, लेकिन कंपनी सिर्फ और सिर्फ हम इसको कहते हैं जो पाकिस्तान में कंपनी लॉज यानी कंपनीज एक्ट के मुताबिक रजिस्टर्ड हुई हो। ठीक है, तो अगर आप कोई पूछे, आपसे कोई पूछे कि लफ्ज बॉडी कॉर्पोरेट और कंपनी में क्या फर्क है, अगर एग्जाम में पूछे तो आपने बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन लिखनी है कि बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब है ऐसी कंपनी जो कि कंपनी लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड हुई हो, ऐसी एंटिटी जो कंपनी लॉ नहीं किसी और लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड हुई हो और उस लॉ में उसे बॉडी कॉर्पोरेट का दर्जा दिया गया हो। और तीसरा, ऐसी एंटिटीज जो पाकिस्तान से बाहर रजिस्टर्ड हैं लेकिन पाकिस्तान में काम कर रही हैं। ये तीन होंगी बॉडी कॉर्पोरेट। और कंपनी लॉ और, और कंपनी की डेफिनेशन में क्या लिखेंगे कि कंपनी की डेफिनेशन, कंपनी मींस ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो रजिस्टर्ड अंडर कंपनी लॉ।
हाँ, बॉडी कॉर्पोरेट में कहता है दो चीजें शामिल नहीं होंगी। एक खास तौर पर उसने क्या दिया कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होगी कभी, और दूसरा जिसको फेडरल गवर्नमेंट कहता है ये बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है वो भी बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होगी। देखिए फेडरल गवर्नमेंट का तो समझ में आता है, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट के पास हमेशा अथॉरिटी है। गवर्नमेंट किसी भी गवर्नमेंट किसी पार्टनरशिप को भी कह देना आज से ये कंपनी है, आज से ये बॉडी कॉर्पोरेट है, तो जाहिर है उसे बॉडी कॉर्पोरेट ही समझेंगे, गवर्नमेंट को तो ना नहीं कर सकते ना, ठीक है। तो अगर गवर्नमेंट किसी को कह दे कि ये बॉडी कॉर्पोरेट नहीं, तो वो बॉडी कॉर्पोरेट नहीं कहलाएगी। और अग-, जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं, पाकिस्तान में कोऑपरेटिव सोसाइटीज से रिलेटेड लॉ है, उनमें जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज रजिस्टर्ड होती हैं उन्हें हम बॉडी कॉर्पोरेट नहीं कहते। तो ये हमारी एक्सेप्शन। और एक चीज एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा, एग्जाम में अक्सर वो बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन पूछ लेता है, आपने उसमें पांच पॉइंट लिखने हैं। अब आप सोचेंगे बॉडी कॉर्पोरेट की टाइप्स तो तीन है, एक ये पाकिस्तान वाली कंपनी, पाकिस्तान में किसी दूसरे लॉ के अंदर रजिस्टर्ड होने वाली ऑर्गेनाइजेशन, और पाकिस्तान से बाहर रजिस्टर्ड होने वाली कंपनी। ये तीन एग्जाम्पल है। पांच पॉइंट कैसे बनेंगे? ये तीन एग्जाम्पल लिखने के बाद ये दो एक्सेप्शन भी लिखनी है, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी वाली और एक फेडरल गवर्नमेंट वाली। जब कभी बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन पूछे, चाहे क्वेश्चन में मेंशन हो या ना हो, आपने इन तीन पॉइंट्स के साथ साथ एक्सेप्शंस भी लिखनी है, बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन का लाजमी हिस्सा है। तो अब यहाँ पे डिस्कशन हमने बॉडी कॉर्पोरेट के पढ़ ली, बॉडी कॉर्पोरेट और कंपनी में फर्क समझ आ गया। बॉडी कॉर्पोरेट में तीनों चीजें शामिल हैं। हमने सिर्फ आगे फर्दर अपने सिलेबस में इस कंपनी की डिस्कशन करनी है जो पाकिस्तान के कानून के मुताबिक रजिस्टर्ड हुई हैं, यानी कंपनीज एक्ट के मुताबिक, या इससे पहले जो लॉज थे, जो कंपनी लॉ के अलावा किसी और लॉ में ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड हुई हैं, उनको हमने इस सब्जेक्ट में नहीं पढ़ना। और ऐसी कंपनी जो पाकिस्तान से बाहर किसी लॉ के मुताबिक रजिस्टर्ड हुई है और पाकिस्तान में काम कर रही है, इनको भी नहीं पढ़ना। हमारे सिलेबस में टू और थर्ड शामिल नहीं है, सिर्फ फर्स्ट वाली शामिल है। तो यहां तक रुक के मुझे बताइए कंपनी और बॉडी कॉर्पोरेट में फर्क समझ आ गया? तो मुझे बताइए कि बॉडी कॉर्पोरेट कंपनी की एक टाइप है या कंपनी बॉडी कॉर्पोरेट की टाइप है? जी, कंपनी बॉडी कॉर्पोरेट की एक टाइप है, यानी बॉडी कॉर्पोरेट बड़ी टर्म है, कंप्रीहेंसिव टर्म है, इसकी एक टाइप है कंपनी और इसके अलावा कुछ और है। चलिए अब बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन क्लियर होगी। अब आगे जाते हैं कंपनी। देखिए बॉडी कॉर्पोरेट सिर्फ याद करने की हद तक है, इसमें कंसेप्ट कोई नहीं है, यानी अगर आप इसमें सिर्फ रट्टा भी लगा लें तो काम चल जाएगा। हाँ, अब जो कंसेप्ट आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं ये आपने रट्टा भी लगाना है और इसको समझना भी है, क्योंकि इन कंसेप्ट्स ने आगे अप्लाई होना है। बल्कि मैंने आपको बता दिया है सबसे बड़ी रीजन फेल होने की क्या है, स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता टाइप ऑफ कंपनीज क्या है और कौन सी वाली कंपनी पे क्या रूल लगता है। ठीक है, ये गलती आप आगे करेंगे, जब करेंगे तो फिर मैं मेंशन करूंगा, आपके साथ शेयर करूंगा। टाइप्स ऑफ कंपनी, जी बताइए, टाइप ऑफ कंपनी हम कंपनीज को क्लासीफाई कर सकते हैं कितनी तरह से? भाई बहुत सी टाइप्स हैं क्लासीफाई करने के लिए। टाइप्स ऑफ कम, कम, किसी भी हम पाकिस्तान में जितनी भी कंपनी रजिस्टर्ड हैं उन्हें क्लासीफाई कर सकते हैं वेरियस पॉइंट ऑफ व्यू से। जैसे एक टाइप है टाइप्स ऑफ कंपनी है, एक है classification types on the basis of status, companies की एक क्लासिफिकेशन है types on the basis of liability, और एक क्लासिफिकेशन है अदर टाइप्स।
ठीक है। Types on the basis of status क्या है? Types on the basis of status, on the basis of status companies की दो टाइप्स हैं। या तो कंपनी प्राइवेट कंपनी होती है या पब्लिक कंपनी होती है। On the basis of status companies की कितनी टाइप्स हुई? दो। कौन कौन सी? प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी। अच्छा, इसमें प्राइवेट और पब्लिक से ये मतलब नहीं आपने लेना कि पब्लिक का मतलब सरकारी कंपनी जो हुकूमत पाकिस्तान की है और प्राइवेट का मतलब जो आम लोग, नहीं, ये मतलब नहीं है। ठीक है, कंपनी का ताल्लुक इस चीज से नहीं है कि वो गवर्नमेंट उसको ओन कर रही है कि नहीं कर रही, नहीं। यहाँ पे पब्लिक और प्राइवेट का मतलब ये है कि उसके ओनर्स कितने हैं। ठीक है, अच्छा अब इसकी डिस्कशन करते हैं। लॉ ये कहता है प्राइवेट कंपनी और उनकी करेक्टरिस्टिक्स की बेस पे क्लासिफिकेशन की गई है। On the basis of status दो तरह की कंपनीज हैं, एक प्राइवेट एक पब्लिक। प्राइवेट कंपनी कौन सी कंपनी है? ऐसी कंपनी जिनमें तीन करेक्टरिस्टिक्स हों वो प्राइवेट कंपनी है। Private company means a company which जो क्या करती है, तीन काम करती है। पहला, limits the number of members to 50। Private company के नंबर ऑफ मेंबर्स जो होते हैं वो 50 है maximum. Limits the number of members to 50। दूसरा, restricts right to transfer its share, right to transfer share restricted है। और तीसरा, prohibits invitation to general public, वो जनरल पब्लिक को इनवाइट नहीं कर सकती कि हमारे शेयर खरीदिए। ये तीन पॉइंट्स है, याद रख लीजिए। Private company means a company which limits the number of members to 50, restricts the right to transfer its share, prohibits invitation to general public to subscribe for its shares, its debenture, its securities. अच्छा, इसमें एक पॉइंट मैं आपको एक चीज पे अंडरलाइन करवाना चाह रहा हूं। आपके पास जो नोट्स होंगे इनमें प्राइवेट का पेज 277, इसमें प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन के नीचे तीन पॉइंट्स लिखे हैं, लेकिन तीन पॉइंट्स के ऊपर लिखा हुआ है आर्टिकल्स, लफ्ज आर्टिकल्स को अंडरलाइन कर दीजिए। आपको याद है कल के लेक्चर में हमने कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट्स पढ़े थे, एक था मेमोरेंडम ऑफ, ये एक तो था कंपनीज एक्ट ना, जिसके मुताबिक कंपनी रजिस्टर्ड होती है, कंपनी लॉ। फिर इसके अलावा था मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन। तो प्राइवेट कंपनी ऐसी कंपनी है विच बाय इट्स आर्टिकल, जिसके आर्टिकल्स में ये तीन पाबंदियां लिखी लिखी हों, जिसके आर्टिकल्स में, यानी जो डॉक्यूमेंट हमने रजिस्टर करवाई है रजिस्ट्रार के पास, उसमें लिखा हुआ है कि ये कंपनी तीन काम नहीं करेगी, ये वाले तीन काम। ठीक है, a private company means a company which by its articles, by its articles का मतलब है कि इसके आर्टिकल्स में ये तीन बातें लिखी हुई हैं। क्या? Limits the number of members to 50। Limits का मतलब है कि इसके मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स 50 हो सकते हैं, 50 से ज्यादा नहीं हो सकते।
दो हो जाए, चार हो जाए, आठ हो जाए, दस हो जाए, बीस, तीस, तीस भी हो सकते हैं। मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? पचास। पचास या उससे कम होंगे, ज्यादा नहीं होंगे। यह है प्राइवेट कंपनी। और याद रखें, जो इसमें फिफ्टी को काउंट करते हुए आपने इंप्लॉइज को शामिल नहीं करना, क्योंकि इंप्लॉइज मेंबर या शेयर होल्डर या ओनर नहीं होते। और दूसरा, अगर कोई जॉइंट शेयर होल्डर है उसे आपने एक गिनना है। जॉइंट शेयर होल्डर का मतलब क्या है? आपने जैसे समटाइम सुना होगा कि एक प्रॉपर्टी है, वालिद साहब थे, उसके दो बेटे थे, उन्होंने दोनों, फर्ज कीजिए वो दो कनाल की प्रॉपर्टी है, तो वालिद साहब ने क्या किया कि एक ऑप्शन क्या है कि मरने से पहले एक कनाल एक बेटे के नाम पे कर दी जाए, दूसरे कनाल दूसरे बेटे के नाम पे कर दी जाए। तो इसका मतलब यह है ये प्रॉपर्टी दो हिस्सों में डिवाइड हो गई, पहले हिस्से का भी एक ओनर है, दूसरे हिस्से का भी एक ओनर है। लेकिन एक दूसरी लीगली एक दूसरी ऑप्शन भी होती है, क्या प्रॉपर्टी सेम दो कनाल रखी जाए और इन दोनों बेटों के नाम पे इकट्ठे ट्रांसफर कर दी जाए, ठीक है, ये जॉइंट प्रॉपर्टी कहलाती है। लॉ की नजर में अब ये प्रॉपर्टी एक ही है और जो इसके ओनर है वो भी एक ही गिना जाता है, वो भी एक ही गिना जाता है। ये एक इंटरेस्टिंग आपको बात बताता हूं, कुछ अर्सा, कुछ साल पहले एक कानून पास हुआ प्रॉपर्टी टैक्स के हवाले से कि अगर कोई ओनर प्रॉपर्टी टैक्स गवर्नमेंट ने इंपोज किया और कहा कि अगर किसी का मकान पांच मरला या उससे कम का है वो प्रॉपर्टी टैक्स नहीं देगा, और जिस बंदे का मकान पांच मरले से ज्यादा का है वो प्रॉपर्टी टैक्स देगा। अब उसमें एक इशू ये आया कि एक मकान था फॉर एग्जांपल आठ मरले का और उसके दो ओनर थे, जॉइंट ओनर थे, जॉइंट ओनर थे, और उन्होंने कहा जी सर ये देखिए हम दो ओनर हैं इसके, तो हमारे हिस्से में तो चार चार मरले आता है, तो हम ये प्रॉपर्टी टैक्स नहीं देंगे। गवर्नमेंट ने कहा नहीं नहीं, ये हमारे खातों में ये एक प्रॉपर्टी आठ मरले के तौर पे रजिस्टर्ड है और इसके चाहे ओनर दो हैं, गिनने में चाहे दो हैं, हम उसको एक सिंगल प्रॉपर्टी और सिंगल ओनर ही अज्यूम करते हैं और आपको टैक्स देना पड़ेगा। इसी तरह देखें कंपनी के में बाज़ औक़ात ऐसे हो सकता है, वालिद के पास शेयर्स थे एक लाख किसी कंपनी के, एक ऑप्शन तो ये है कि दो बच्चों को डिवाइड करना है, पचास हजार एक को दे दे, पचास हजार दूसरे को दे दे, ठीक है। ये फिर इस सिचुएशन में कंपनी के ओनर्स एक की बजाय दो हो गए जो बेटे हैं। लेकिन अगर ओनर क्या करता है, वो ये डिस्ट्रीब्यूट नहीं करता, उसकी डेथ हो जाती है, तो याद रखें ये पूरी की पूरी प्रॉपर्टी दोनों की इक्वल है, प्रॉपर्टी ये एक ही है, अब एक लाख शेयर, और लॉ भी इन, इन जो जॉइंट ओनर्स है इनको एक ही अज्यूम करता है। इसीलिए यहां पे उसने लिखा कि ये जो प्राइवेट कंपनी ऐसी कंपनी होगी जिसके number of maximum number of share holder पचास हो सकते हैं, और ये पचास गिनते हुए आपने एम्प्लॉइज को भी शामिल नहीं करना, वो तो अंडरस्टूड है। और जॉइंट ओनर्स अगर होंगे ना, जॉइंट शेयर होल्डर, वो चाहे दस क्यों ना हो, आपने उनको एक ही गिनना है। तो प्राइवेट कंपनी ऐसी कंपनी है जिसके आर्टिकल्स में तीन बातें लिखी हुई हैं, क्या कि इसके मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स फिफ्टी होंगे। अच्छा, और क्या बात लिखी हुई है, restricts right to transfer share, जिसका right to transfer share restricted है। आपको याद होगा कल हमने फीचर्स में पढ़ा था कि शेयर्स are transferable, वो एक बंदे से दूसरे बंदे को ट्रांसफरेबल है। अच्छा, लॉ में याद रखिएगा, रिस्ट्रिक्ट का मतलब है उन्होंने कोई पाबंदी लगाई है। रिस्ट्रिक्ट, लफ्ज रिस्ट्रिक्ट में और प्रोहिबिट में फर्क होता है।
प्रोहिबिट का मतलब आप बिल्कुल ही नहीं कर सकते, ये फर्क याद रखिएगा। प्रोहिबिट का मतलब आप एक काम बिल्कुल ही नहीं कर सकते। रिस्ट्रिक्ट का मतलब है काम कर सकते हैं लेकिन कुछ कंडीशन के साथ, कुछ कंडीशन के साथ। जैसे आगे चल के हम एक जगह पे पढ़ेंगे कि कंपनी ने जब अपना नाम रखना हो ना तो प्रोहिबिट किया है लॉ ने कि आप किसी एग्जिस्टिंग कंपनी का नाम नहीं रख सकते। कोई भी नई कंपनी किसी एग्जिस्टिंग कंपनी का नाम नहीं रख सकती, वो प्रोहिबिट कर दिया, कभी भी नहीं रख सकती। अच्छा, लेकिन एक एग्जिस्टिंग कंपनी फर्ज कीजिए अगर अपनी कंपनी के नाम के साथ किसी मशहूर शख्सियत, जैसे पाकिस्तान का कोई सदर, वजीर आजम, उसके नाम को अपने नाम में शामिल करना चाहे, क्या वो कर सकती है? इसकी इजाजत दी लॉ ने, लेकिन कहा रिस्ट्रिक्शन है, पहले हमारी अप्रूवल लेनी पड़ेगी आपको। तो अगर कोई चीज अप्रूवल लेके उसकी इजाजत हो, उसे हम कहते हैं ये रिस्ट्रिक्शन है। और अगर किसी चीज की बिल्कुल इजाजत ना हो, उसे कहते हैं प्रोहिबिशन है, प्रोहिबिट कर दिया। तो लॉ ने प्राइवेट कंपनी के केस में, पब्लिक कंपनी के केस में तो खुल्लम खुला इजाजत है ना, जिसको मर्जी, जितने मर्जी, जब मर्जी शेयर ट्रांसफर किए जाए। प्राइवेट कंपनी में भी शेयर ट्रांसफर हो सकते हैं, इसका मतलब ये ना समझेगा कि प्राइवेट कंपनी के शेयर ट्रांसफर ही नहीं हो सकते, नहीं हो सकते हैं, लेकिन कंपनी से इजाजत लेनी पड़ती है, कंपनी के डायरेक्टर से इजाजत लेनी पड़ती है, ठीक है। और वहां पे हो सकता है कुछ रिस्ट्रिक्शन लिखी हो कि आपने अगर बेचना है, रिस्ट्रिक्शन फॉर एग्जांपल क्या हो सकती है, हमारे सिलेबस में नहीं है लेकिन मैं बता, बता रहा हूं। रिस्ट्रिक्शन ये हो सकती है, आपने अगर शेयर बेचना है ना तो ब-, पहले जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है अंदर वाले, इनसे पूछेंगे कि आपने खरीदना है कि नहीं, बाहर के बंदों को नहीं पहले देंगे, ठीक है। पहले एग्जिस्टिंग मेंबर से पूछेंगे कि जी मैं अपने शेयर बेचना चाहता हूं, मुझे पैसों की जरूरत है, कोई खरीदना चाहता है, खरीदना चाहता है तो ठीक है, ठीक है। अगर इनमें से कोई भी एग्जिस्टिंग मेंबर से कोई भी शेयर नहीं खरीदना चाहता, फिर आप बाहर के बंदों से पूछ लें, डायरेक्ट बाहर के बंदों को सेल नहीं करना, क्योंकि पब्लिक कंपनी नॉर्मली ये जो प्र-, अ, फैमिली ओन्ड बिजनेस होते हैं, अ, वो होती हैं प्राइवेट कंपनीज, ये प्राइवेट कंपनीज जो है तो ये प्रेफर करते हैं कि फैमिली का जो बिजनेस है वो फैमिली में रहे, आउटसाइडर ना आए। इसीलिए प्राइवेट कंपनी में रिस्ट्रिक्शन है कि right to transfer it share. तीसरा, prohibit invitation to general public. Prohibit का मतलब मैंने आपको समझा दिया, प्रोहिबिट का मतलब है टोटल पाबंदी है, कभी भी नहीं कर सकते, चाहे एसईसीपी इजाजत दे दे फिर भी नहीं कर सकते, लॉ ने मना कर दिया। प्रोहिबिट मना है, क्या चीज मना है, क्या चीज मना है? जनरल पब्लिक को इनवाइट करना। अच्छा, जनरल पब्लिक किसको कहते हैं? जनरल पब्लिक कहते हैं आम अवाम। आप सिर्फ पब्लिक भी कह सकते हैं, देखिए जैसे अवाम का मतलब अवाम ही है, आम अवाम का मतलब भी अवाम ही है, खास अवाम कोई थोड़ा लफ्ज होता है, अवाम कह ले, जोर देने के लिए बाज़ औक़ात आम अवाम का लफ्ज इस्तेमाल कर दिया जाता है। तो इसी तरह लॉ में कहीं पे पब्लिक का वर्ड होगा, कहीं पे जनरल पब्लिक का वर्ड होगा, दोनों का मतलब एक ही है। जनरल पब्लिक का मतलब है आम इंसान, ठीक है, अगर हम कोई ऑफर दें सिर्फ अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, तो वो हमने जनरल पब्लिक को नहीं कहा। लेकिन अगर हम अखबार में इश्तहार दे दें तो उसका मतलब हमने जनरल पब्लिक को इन्वाइट किया। अगर मैंने अपनी गाड़ी बेचनी है और मैं अपने एक दोस्त से कहता हूं भाई मेरी गाड़ी खरीदोगे, ये मैं उसे इन्वाइट कर रहा हूं कि भाई आके मेरी गाड़ी चेक कर लो, अगर पसंद आए तो खरीद लो, लेकिन मैं जनरल पब्लिक ऑफर नहीं दे रहा। लेकिन अगर मैं ओएलएक्स पे इश्तहार लगा दूं कि भाई मेरी गाड़ी फॉर सेल है, कोई खरीदना चाहता है तो खरीद ले, तो ये मैंने जनरल पब्लिक को इन्वाइट कर दिया। प्राइवेट कंपनी याद रखे, अगर उसने अपने शेयर इशू करने हैं, शेयर बेचने हैं, तो वो जनरल पब्लिक को इन्वाइट नहीं कर सकती, जनरल पब्लिक को ऑफर नहीं कर सकती कि आओ हमारे शेयर खरीदो। तो फिर किसको ऑफर कर सकती है? फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स को। ठीक है, फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स को। जैसे फर्ज कीजिए कि मैं एक प्राइवेट कंपनी बनाना चाह रहा हूं और मैंने अपने साथ पांच और लोगों को मिलाना है, उनके पैसे भी मिलाने हैं, तो क्या मैं अखबार में इश्तहार दे सकता हूं कि जी मैं एक प्राइवेट कंपनी बनाने जा रहा हूं और जो भी जनरल पब्लिक में से भी जो जो भी इसके शेयर खरीदना चाहता है, शेयर होल्डर मेंबर बनना चाहता है, मेरे पास आ जाए? नहीं कर सकता। प्राइवेट कंपनी के केस में मना है कि प्राइवेट कंपनी जनरल पब्लिक को इनवाइट नहीं करेगी शेयर्स खरीदने के लिए। अच्छा, किस लिए? शेयर्स खरीदने के लिए। एक चीज यहां पे नोट कर लीजिए, कोई भी कंपनी जो पैसे इकट्ठे करती है ना, पैसे इकट्ठे, कोई भी बिजनेस पैसे इकट्ठे करती है, हटके कंसेप्ट समझा रहा हूं प्राइवेट कंपनी से हटके, कोई भी बिजनेस जब पैसे इकट्ठे करता है तो दो तरह से इकट्ठे कर सकता है। या तो ओनर्स पैसे देते हैं, ओनर्स का कैपिटल होता है, या किसी से लोन लिया जाता है, लोन लिया जाता है। यह चाहे सोल प्रोप्राइटर हो, चाहे पार्टनरशिप हो, चाहे कंपनी हो, रूल यही है। या तो ओनर्स यानी शेयर होल्डर जो बिजनेस के ओनर है वो पैसा लगाएंगे तो बिजनेस के पास पैसा आएगा, या कहीं से उधार लिया जाएगा। जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड में यानी company form of business organisation में जो ओनर पैसे लाते हैं उन्हें आपको पता कहते हैं शेयर कैपिटल, शेयर कैपिटल। और जब ओनर पैसे इन्वेस्ट करते हैं कंपनी में तो उनको शेयर इशू किए जाते हैं सबूत के तौर पे। लेकिन जब कोई बंदा कंपनी को लोन देता है और उसे कोई पीस ऑफ पेपर इशू किया जाए सबूत के तौर पे कि इस बंदे ने लोन दिया है और हमने पांच साल दस साल बाद इसको वापस करना है, तो जो लोन के केस में पीस ऑफ पेपर इशू किया जाता है ना, उसे कहते हैं डिबेंचर। डिबेंचर, शेयर और डिबेंचर में फर्क है। पहले लेकिन सिमिलरिटी समझे, सिमिलर, जैसे हमने बॉडी कॉर्पोरेट कंपनी का कंसेप्ट सीखा ना, पहले सिमिलरिटी सीखा। क्या सिमिलरिटी क्या है? दोनों सेपरेट लीगल स्टेटस है। डिफरेंस क्या है? बॉडी कॉर्पोरेट बड़ी कैटेगरी है, उसके अंदर तीन टाइप्स है, कंपनी एक टाइप है।
उसी तरह यहां पे अब मैं आपको शेयर्स और डिबेंचर्स और एक टर्म है सिक्योरिटीज, इनमें फर्क बता रहा हूं। सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज एक बड़ी, जैसे बॉडी कॉर्पोरेट एक बड़ी टर्म थी, सिक्योरिटीज एक बड़ी टर्म है। सिक्योरिटीज के अंदर दो टाइप्स आती हैं, शेयर और डिबेंचर। फर्क क्या है? अगर आप किसी कंपनी में बतौर ओनर पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो सबूत के तौर पे आपको जो पीस ऑफ पेपर इशू किया जाता है उसे शेयर्स कहते हैं। शेयर का मतलब है आप कंपनी के मालिक हैं, कंपनी को प्रॉफिट होगा तो आपको उसमें से हिस्सा मिलेगा। और अगर आप कंपनी को लोन के तौर पे कोई पैसे देते हैं और कंपनी आपको पीस ऑफ पेपर इशू करती है तो उस पीस ऑफ पेपर को कहते हैं डिबेंचर। डिबेंचर अगर आपके पास है, आप कंपनी के ओनर नहीं बने, आपको कंपनी से हिस्सा नहीं मिलेगा, लेकिन आपको जो लोन दिया है उसके ऊपर फिक्स्ड इंटरेस्ट मिलता रहेगा, चाहे कंपनी को प्रॉफिट है चाहे लॉस है, आपको इंटरेस्ट मिलता रहेगा। तो ये बेसिकली शेयर होल्डर है ओनर और डिबेंचर होल्डर है लेंडर। ये शेयर्स में और डिबेंचर में फर्क समझ आ गया? अगर आप कंपनी को पैसे देते हैं उसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए, मालिक बनने के लिए, आप शेयर होल्डर बनेंगे, आपके पास शेयर्स आएंगे। अगर आपने पैसे दिए और आपने कहा नहीं नहीं मुझे फिक्स पैसे चाहिए, मैं उधार के तौर पे दे रहा हूं और मुझे इंटरेस्ट और बाद में तीन साल के बाद फिक्स ये अमाउंट चाहिए, तो आप कंपनी के लेंडर हैं, आपको जो पीस ऑफ पेपर इशू किया जाएगा वो डिबेंचर्स होंगे। शेयर और डिबेंचर में फर्क समझ आ गया। तो जो इन लॉ में कुछ प्रोविजंस शेयर पे अप्लाई होती हैं, कुछ डिबेंचर पे अप्लाई होती हैं, कुछ प्रोविजन ऐसी हैं जो दोनों पे अप्लाई होती हैं, जो दोनों पे अप्लाई होते हैं। तो लॉ ने जब कोई प्रोविजन ऐसी होती है जो दोनों पे अप्लाई हो, तो लॉ ऐसे नहीं लिखता this provision shall apply on shares and debentures, बल्कि लॉ ने इन दोनों का एक एग्रीगेट टर्म ईजाद की हुई है, securities, S C C U R I T I E S, securities, plural form, security नहीं है, एक लफ्ज है सिक्योरिटी, वाई जहां जिस एंड में आता है उसका मतलब कुछ और है। ये प्लूरल फॉर्म है सिक्योरिटी। सिंपल सिक्योरिटी जो वाई के साथ एंड होती है, इसका मतलब है जमानत के तौर पे आपने किसी के पास कोई चीज रखवा दी। जैसे मैंने अ, किसी से उधार लिया और जमानत के तौर पे अ, अपना मोबाइल उसके पास रखवा दिया, फॉर एग्जांपल, ये सिक्योरिटी है सिंगुलर फॉर्म वाई एंड के साथ। लेकिन यहां पे शेयर और डिबेंचर्स के लिए जो इकट्ठी टर्म यूज हो रही है वो कौन सी है? सिक्योरिटीज प्लूरल फॉर्म के साथ। ठीक है, तो यहां पे प्राइवेट कंपनी याद रखे उसके ऊपर पाबंदी है, क्या वो जनरल पब्लिक को ना तो शेयर इशू कर सकती है ना डिबेंचर इशू कर सकती है, यानी सिक्योरिटीज इशू नहीं कर सकती, इनवाइट नहीं कर सकती। यह है प्राइवेट कंपनी। तो प्राइवेट कंपनी का मतलब क्या हुआ? ऐसी company, private company means a company which by its articles, तीन चीजें, limits the number of members to 50, restrict the right to transfer its share, prohibits invitation to general public to subscribe for its shares or debenture. या शेयर और डिबेंचर अलग अलग लिख रहे हैं या एक लफ्ज लिख रहे हैं, to subscribe for its securities. Subscribe का मतलब होता है परचेज करना, अप्लाई करना खरीदने के लिए।
तो प्राइवेट कंपनी कौन सी कंपनी है जिसके ऊपर तीन पाबंदियां हैं, उसके मेंबर्स की तादाद मैक्सिमम पचास होगी, वो शेयर्स फ्रीली ट्रांसफर नहीं हो सकते, हो सकते हैं शेयर ट्रांसफर लेकिन फ्रीली नहीं, रिस्ट्रिक्शन के साथ अप्रूवल लेनी पड़ेगी कंपनी से। और तीसरा खास तौर पे बड़ा फर्क कि प्राइवेट कंपनी जनरल पब्लिक को से पैसे इकट्ठे नहीं कर सकती, जनरल पब्लिक को शेयर या डिबेंचर इशू नहीं कर सकती। तो जरा सोच के मुझे बताया अगर कंसेप्ट समझ आ रहा है। अगर प्राइवेट कंपनी को पैसों की जरूरत है, वो मजीद शेयर इशू करना चाहते हैं ताकि पैसे इकट्ठे हो जाएं, तो वो कैसे पैसे इकट्ठे करेंगे? वो जनरल पब्लिक अखबार में इश्तेहार नहीं देंगे, वो अपने फ्रेंड एंड फैमिली एक दूसरे से पूछेंगे, अपने कजन से, अपने रिश्तेदारों से, अपने दोस्तों से कि भाई ये कंपनी है, आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आप इसके शेयर होल्डर बनना चाहते हैं तो बन बन जाइए। ये है concept. Private company general public को शेयर इशू नहीं कर सकती, इनवाइट नहीं कर सकती कि आके हमारे शेयर खरीदें। यह है प्राइवेट कंपनी। अब प्राइवेट कंपनी के साथ अपोजिट है पब्लिक कंपनी। पब्लिक कंपनी कैसी कंपनी होती है? अब सुनिए लॉ क्या कहता है। लॉ कहता है ऐसी कंपनी जो प्राइवेट नहीं है वो पब्लिक कंपनी है। Public company means a company which is not a private company. अच्छा, बज़ाहिर ये डेफिनेशन बड़ी अजीबो-गरीब सी लगती है, लेकिन हम ऐसी डेफिनेशन को कहते हैं बैलेंसिंग फिगर। जैसे अकाउंटिंग में होता है ना, डेबिट में से क्रेडिट साइड लेस की जो बाकी बचा बैलेंसिंग फिगर, तो ये बैलेंसिंग डेफिनेशन है। यानी जितनी भी कंपनीज हैं उनके ऊपर हम प्राइवेट का क्राइटेरिया देखेंगे, अगर पूरा हो रहा है वो प्राइवेट कंपनी है, और जो प्राइवेट कंपनी नहीं है बाकी की सारी की सारी कंपनीज पब्लिक कंपनी है। एग्जाम में अगर, लेकिन एग्जाम में सुन लीजिए, एग्जाम में अगर आपसे पूछे तीन नंबर के साथ बताओ प्राइवेट कंपनी कौन सी है, आपने लिखना है private company means a company which by its articles, articles को अंडरलाइन कर ले, ये जरूर लिखना है। Articles limits the number of members to 50, restricts the right to transfer share, prohibits invitation to general public to subscribe for its securities, ये तीन पॉइंट लिखने हैं। लेकिन अगर पब्लिक कंपनी की डेफिनेशन पूछ ले तो आपने सिर्फ ये नहीं लिखना public company means a company which is not a private company, सिर्फ इतना लिखने के तीन नंबर नहीं मिलेंगे, बल्कि फिर आपको नीचे बताना पड़ेगा कि प्राइवेट कंपनी कौन सी होती है, यानी प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन को रिप्रोड्यूस करना पड़ेगा ताकि उसे पता, क्योंकि डेफिनेशन में हम प्राइवेट कंपनी को रेफर करें। पब्लिक कंपनी की डेफिनेशन आपने कैसे लिखनी है एग्जाम में, पहले लिखेंगे public company means a company which is not a private company, और फिर लिखेंगे following is a private company, और वो तीन पॉइंट लिख देंगे। ऐसे भी लिख सकते हैं। एक और तरीका भी है जो, अ, प्रेफरेबल नहीं है लेकिन कर सकते हैं आप। स्टूडेंट को वो कंसेप्चुअल लगता है, लेकिन लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो मैंने आपको तरीका बताया ये ज्यादा बेहतर है। दूसरा तरीका क्या है कि आप लिखें पब्लिक कंपनी ऐसी है which does not limit number of members to 50, which does not restrict right to transfer its share, और which does not prohibit invitation to general public. हर एक के साथ नॉट नॉट लिख के पब्लिक कंपनी की डेफिनेशन बना दे, ये भी कर सकते हैं। लेकिन ज्यादा बेहतर तरीका आपको क्या बताया जो मैं आपको रिकमेंड करता हूं इसको फॉलो करें, वो क्या है, पहले पब्लिक कंपनी की जो डेफिनेशन वो लिखें which is not a private company, और फिर प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन को रिप्रोड्यूस कर दिया जाए। तो ये है types of company on the basis of status, private और पब्लिक। अच्छा आप सुने, प्राइवेट के आगे दो टाइप्स हैं, प्राइवेट कंपनी के आगे फर्क सिंगल, अगर प्राइवेट कंपनी के ओनर सिर्फ एक है, एक ओनर है, क्या एक बंदे के साथ कंपनी बन सकती? बिल्कुल बन सकती है ना, कल बताया था। तो अगर एक ओनर हो तो उसे हम कहते हैं सिंगल मेंबर कंपनी, और अगर ओनर्स की तादाद एक से ज्यादा है तो इसे कहते हैं other than single member company. ठीक है, अगर एग्जाम में, और एग्जाम में सुन लें, अगर एग्जाम में कुछ भी नहीं मेंशन, सिर्फ ये लिखा हुआ है कि ये एक प्राइवेट कंपनी है, सिर्फ ये लिखा है, तो आपने अज्यूम करना है ये अदर देन सिंगल मेंबर है। जब सिंगल मेंबर होती है तो वो क्लियरली बताता है कि सिंगल मेंबर। तो प्राइवेट कंपनी की दो टाइप्स क्या हुई, एक सिंगल मेंबर और एक other than single. Public company की भी दो टाइप्स है। अच्छा, यहाँ पे जरा ध्यान से समझेगा, सुनेगा। प्राइवेट कंपनी क्या जनरल पब्लिक को कह सकती है कि आओ हमारे शेयर खरीदो, आओ हमारी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करो? जनरल पब्लिक को कह सकती? नहीं कह सकती, पाबंदी है। पब्लिक कंपनी कह सकती है, लेकिन पब्लिक कंपनी के आगे फर्दर दो टाइप्स हैं। पब्लिक कंपनी के लिए लाजमी नहीं, देखिए एक होता है राइट, राइट का मतलब है चाहे वो काम करें चाहे ना करें, ठीक है। पब्लिक देखिए पब्लिक कंपनी जनरल पब्लिक को शेयर इशू कर सकती है, कर सकती है, लेकिन लाजमी नहीं है कि करे। क्या ऐसा पॉसिबल है कि मैं एक पब्लिक कंपनी बनाऊं, पब्लिक कंपनी बनाऊं और उसके शेयर सिर्फ अपने फैमिली मेंबर्स में बांट दूं, जनरल पब्लिक को ऐड ही ना करूं? क्या ऐसा पॉसिबल है? पॉसिबल है। प्राइवेट कंपनी तो जनरल पब्लिक को इनवाइट कर ही नहीं ना सकती, वो तो बिल्कुल ही निकल गई ना। पब्लिक कंपनी कर भी सकती है, इसके ऊपर पाबंदी नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ? पाबंदी नहीं है का मतलब क्या हुआ कि चाहे तो जनरल पब्लिक को इनवाइट करे चाहे ना करे, चाहे ना करे। तो ऐसी पब्लिक कंपनीज जो जनरल पब्लिक को इनवाइट नहीं करते उन्हें कहते हैं अनलिस्टेड कंपनी। और ऐसी कंपनीज, ऐसी पब्लिक कंपनी जो जनरल पब्लिक को शेयर इशू कर चुकी हैं, जनरल पब्लिक को इनवाइट कर चुकी हैं, ऑफर कर चुकी हैं, शेयर इशू कर चुकी हैं, इन्हें कहते हैं लिस्टेड कंपनीज। इन्हें लिस्टेड कंपनीज क्यों कहते हैं? क्योंकि जनरल पब्लिक को शेयर इशू करने के लिए जरूरी है कि पाकिस्तान में स्टॉक एक्सचेंज के साथ रजिस्ट्रेशन करवाई जाए। एसईसीपी के साथ तो हर कंपनी ने रजिस्ट्रेशन करवानी है ना। देखिए दो रेगुलेटर हो गए, एसईसीपी के साथ तो हर कंपनी ने रजिस्ट्रेशन करवानी है रजिस्ट्रार के पास जाके। स्टॉक एक्सचेंज में किस कंपनीज ने रजिस्ट्रेशन करवानी है? जिसने अपने शेयर जनरल पब्लिक को इशू करने हैं, क्योंकि जनरल पब्लिक कहां बैठी होती है? जनरल इन्वेस्टर स्टॉक एक्सचेंज में। तो फिर स्टॉक एक्सचेंज में जाके उधर भी रजिस्ट्रेशन करवाना होती है। तो पब्लिक कंपनी के आगे दो टाइप्स, कौन कौन सी? Unlisted, listed.
अनलिस्टेड कंपनी कैसी एक कंपनी है जिसने जो, याद रखिए, गौर से सुनिएगा, जो जनरल पब्लिक को शेयर इशू कर तो सकती है लेकिन किए नहीं है उसने, वो है अनलिस्टेड। और लिस्टेड कंपनी कौन सी है जो जनरल पब्लिक को शेयर इशू कर भी सकती है और उसने कर भी दी है। लिस्टेड का मतलब स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, रजिस्टर्ड है, listed mean registered stock exchange में। तो ये फर्क समझ आया पब्लिक में और प्राइवेट में, सिंगल मेंबर कंपनी और अदर देन सिंगल मेंबर, और लिस्टेड और अनलिस्टेड में। चलिए, तो प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन को एग्जाम में कैसे लिखना है वो पता चल गया, और खासतौर पर पब्लिक कंपनी की डेफिनेशन को कैसे लिखना है, ये ना हो तीन नंबर का क्वेश्चन हो एक लाइन लिख के आ जाए, नंबर नहीं मिलेंगे। और लिस्टेड और अनलिस्टेड ये भी क्लियर हो गया। चलिए, अच्छा मुझे बताइए, आपके ख्याल में, मैं अब बता नहीं रहा आपको, खुद बताइए, कंपनीज एक्ट में कुछ रिक्वायरमेंट्स ऐसी हैं जो प्राइवेट कंपनी पे अप्लाई होती हैं, कुछ रिक्वायरमेंट्स ऐसी हैं जो पब्लिक कंपनी पे अप्लाई होती हैं, कुछ रिक्वायरमेंट्स ऐसी हैं जो दोनों पे अप्लाई होती हैं। ये बात समझ आई? बताइए ज्यादातर रिक्वायरमेंट्स किस कंपनी पे अप्लाई हो रही होंगी, प्राइवेट पे के पब्लिक पे? शाबाश, पब्लिक पे। क्यों? क्योंकि इसमें तो चंद एक लोगों का ही पैसा होता है ना, इसमें जनरल पब्लिक का पैसा हो सकता है, इसमें नंबर ऑफ ओनर ज्यादा होते हैं, तो लॉ, और ये बिजनेस भी निस्बतन बड़ा होता है, तो लॉ कहता है हम बड़ा बिजनेस में ज्यादा ओनर है, ज्यादा जनरल पब्लिक का पैसा शामिल है, हम उसको रेगुलेट करेंगे। ये तो है types on the basis of status. अब आते हैं इसके बाद टाइप्स। ये, अ, कितना टाइम हो गया हमारे लेक्चर में? 45। तो जी, types on the basis of liability, अब ये पढ़ लेते हैं, कंप्लीट कंसेप्ट तो नहीं हो सकेगा, लेकिन types on the basis of liability पढ़ लेते हैं, और, अ, बाकी का जो कंसेप्ट है वो इंशाल्लाह कल के लेक्चर में कवर करेंगे। On the basis of liability का मतलब क्या है कि लायबिलिटी के लिहाज से कंपनीज की कितनी टाइप्स हैं? तीन टाइप्स हैं, company limited by share, company limited by guarantee, unlimited company. Limited by share, limited by guarantee और अनलिमिटेड कंपनी। अब कंपनी लिमिटेड बाय शेयर कौन सी है? ऐसी कंपनी जिसके शेयर्स हैं और उसमें मेंबर्स की liability unpaid amount of shares तक है। Company limited by shares mean ऐसी कंपनी जिसमें मेंबर्स की liability, types on the basis of liability, ये लायबिलिटी किसकी, किस बंदे की लायबिलिटी की बात हो रही है भला? मेंबर्स की, मेंबर्स यानी ओनर्स की लायबिलिटी की।
ओनर्स की लाइबिलिटी। लिमिटेड बाय शेयर कौन सी कंपनी है? ऐसी कंपनी जिसका मेंबर्स की लाइबिलिटी कहां तक है? Unpaid amount of shares held by them तक। जैसे फर्ज कीजिए एक बंदे के पास एक कंपनी का एक शेयर है, उसकी फेस वैल्यू है दस रुपए, नॉमिनल वैल्यू है दस रुपए। अभी तो वैसे आपको पता है फुली पेड शेयर इशू होते हैं, लेकिन पुराने जमाने की बात करते हैं। फर्ज कीजिए उसने छह रुपए दिए हुए हैं, छह रुपए दिए हैं, चार रुपए भी नहीं दिए। इस मेंबर की क्या कोई लाइबिलिटी है? बिल्कुल है। क्या? चार रुपए, ठीक है, अनपेड अमाउंट। अच्छा, एक कंसेप्ट में मैं आपको इससे पहले ये on the basis of liability discuss करने से पहले एक कंसेप्ट आपके साथ डिस्कस कर लूं। हमने ये डिस्कस किया था फीचर्स में कंपनी का सेपरेट लीगल स्टेटस होता है, मेंबर्स का सेपरेट लीगल स्टेटस होता है, यानी कंपनी के डेट्स के लिए मेंबर लायबल नहीं है। तो आपके जहन में पहला सवाल तो ये आना चाहिए कि हर कंपनी के केस में मेंबर्स की लायबिलिटी जीरो होगी, क्योंकि दोनों का लीगल स्टेटस सेपरेट है। कंपनी के डेट के लिए मेंबर लायबल नहीं और मेंबर के डेट के लिए कंपनी लायबल नहीं। बेसिक कंसेप्ट ये ठीक है, लेकिन याद रखिए लॉ में बहुत से रूल्स ऐसे होते हैं बल्कि जिसकी एक्सेप्शंस भी हैं, बल्कि तकरीबन हर जगह पे आपको कोई ना कोई एक्सेप्शन नजर आएगी। एक्सेप्शन का मतलब ऐसी सिचुएशन जिसमें ये रूल अप्लाई नहीं होता, ये रूल अप्लाई नहीं होता। तो नॉर्मली सेपरेट लीगल स्टेटस होने की वजह से कंपनी की लाइबिलिटी अलहदा है, मेंबर्स की लाइबिलिटी अलहदा है, कंपनी के डेट्स के लिए मेंबर लायबल नहीं है। लेकिन एक सिचुएशन है जब कंपनी के डेट्स के लिए मेंबर्स लायबल हो सकते हैं, और ये उसी सिचुएशन को सामने रख के ये कंसेप्ट क्लासिफिकेशन निकाली गई है। वो कौन सी सिचुएशन है? जब कंपनी खत्म हो रही हो, वाइंड अप हो रही हो, और वो अपने डेट्स अपनी लाइबिलिटीज को पे ना कर पाए। अगर एक कंपनी वाइंड अप हो रही है, खत्म हो रही है और वो अपने डेट्स को पे ना कर पाए, जैसे फर्ज कीजिए एक बैंक ने कंपनी को 100 मिलियन लोन दिया, कंपनी ने उसे बिजनेस चलाया आगे, लेकिन नुकसान हुआ, बिजनेस ठप, कंपनी बंद होने जा रही है, वाइंड अप होने जा रही है। अब कंपनी के पास जो एसेट्स बाकी बचे हैं वो है 80 मिलियन, और कंपनी ने बैंक के कितने पैसे देने हैं? 100 मिलियन। क्या कंपनी अपने डेट्स को पे कर पा रही है? नहीं। क्वेश्चन यहां पे यह है कि क्या बाकी का 20 मिलियन शेयर होल्डर से, मेंबर से निकलवाया जा सकता है कि नहीं? इसी का जवाब देने के लिए types on the basis of liability वाला कंसेप्ट क्रिएट किया गया है। यह डिपेंड करता है कि मेंबर्स की लाइबिलिटी कंपनी के अंदर, मेंबर्स कंपनी किस टाइप की है, क्या कंपनी ऐसी है जो लिमिटेड बाय शेयर है, कंपनी ऐसी है जो लिमिटेड बाय गारंटी है, या अनलिमिटेड कंपनी है। अच्छा, अब नाम से जाहिर है अगर अनलिमिटेड कंपनी हो इसका मतलब है जितनी भी लाइबिलिटी बाकी रहती है सारी की सारी मेंबर्स ने देनी है।
अनलिमिटेड का मतलब क्या है? जितनी भी लाइबिलिटी आती है सारी की सारी मेंबर्स ने देनी है। लिमिटेड का मतलब क्या है? लिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब क्या है कि मेंबर्स ने बाकी 20 मिलियन पे करना है, लेकिन एक लिमिट की हद तक। जितनी लाइबिलिटी बाकी रह जाएगी ना, जो हमारी एग्जाम्पल में 20 मिलियन है, वो मेंबर्स ने पे करनी है, लेकिन एक सर्टन लिमिट तक। इसे कहते हैं लिमिटेड लाइबिलिटी। और किस लिमिट तक? किस लिमिट तक? अब ये कंसेप्ट सुने, अगर लिमिटेड बाय शेयर है तो जो शेयर्स की अनपेड अमाउंट है उस तक, और अगर लिमिटेड बाय गारंटी है, गारंटी का मतलब है उन्होंने मेंबर्स ने गारंटी दी होती है कि मैं इतनी अमाउंट तक की लाइबिलिटी पे कर दूंगा, तो फिर ओनर्स ने जितनी गारंटी दी हुई है उस अमाउंट तक। नहीं कंसेप्ट समझ आया? सुने, फर्ज कीजिए एक कंपनी ने बैंक से लोन लिया 100 मिलियन का, उससे बिजनेस किया, बिजनेस नहीं चल पाया, नुकसान हो गया, कंपनी वाइंड अप हो रही है। एसईसीपी ने कहा जी इस कंपनी के सारे एसेट बेचो और बैंक को पैसे अदा करो। पहली ऑप्शन, फर्ज कीजिए एसेट बेचे, फर्ज कीजिए, और 120 मिलियन आ गया, बैंक को कितने पैसे देने थे? 100 मिलियन। एक्स्ट्रा 20 मिलियन किसके पास जाएगा? शेयर होल्डर्स के पास। ये क्लियर? दूसरी ऑप्शन, एसेट्स बेचे, 100 मिलियन आया, बैंक को कितना दिया जाएगा? 100 मिलियन। शेयर होल्डर के पास कितने पैसे मिलेंगे? जीरो, वो घर जाएंगे, ना लेना ना देना। ठीक है, पहले वाले में जब सरप्लस था शेयर होल्डर ने लिए पैसे, जब इक्वल आ गया एसेट्स लाइबिलिटी, शेयर होल्डर ने ना लिया ना दिया। और अगर 80 मिलियन एसेट्स, कंपनी के एसेट्स को बेचा, 80 मिलियन आया, अब बैंक को कितने पैसे दिए? 80 मिलियन। कोई ऐसा नहीं है क्या बाकी 20 मिलियन अदा करने के लिए शेयर होल्डर लायबल हैं? इसका जवाब यह है कि नॉर्मल हालात में जब कंपनी चल रही होती है ना, शेयर होल्डर लायबल नहीं होते कंपनी के डेट के लिए, लेकिन at time of winding up अगर कंपनी के एसेट्स कम हो, लायबिलिटी ज्यादा हो, तो शेयर होल्डर लायबल हो सकते हैं। अब वो लायबिलिटी कितनी होगी ये डिपेंड करता है टाइप ऑफ कंपनी क्या है। अगर लिमिटेड बाय शेयर है तो लायबिलिटी कितनी होगी भला? जितनी शेयर्स ने, जितनी शेयर होल्डर ने शेयर पे अम-, पैसे अदा करने हैं, अनपेड अमाउंट ऑफ शेयर्स। जैसे अगर फर्ज कीजिए एक शेयर होल्डर है, उसके पास एक शेयर था 10 रुपए का नॉमिनल वैल्यू, उसने 6 रुपए पार्टली पेड था, 6 रुपए अदा कर दिए थे, 4 रुपए अदा नहीं किए थे, इसे कितने पैसे अदा करने हैं? 4 रुपए। और अगर इसी केस में किसी के पास 1 लाख शेयर थे और उसने एक शेयर 10 रुपए का है और 10 के 6 रुपए के हिसाब से पेमेंट कर दी है, अब इसने कितने पैसे अदा करने हैं? एक शेयर पे 4 रुपए और 1 लाख शेयर पे कितनी टोटल अमाउंट बनी? 4 लाख रुपए अदा करने हैं शेयर होल्डर ने। तो लिमिटेड बाय शेयर में अगर कंपनी, सुनिए, अगर कंपनी वाइंड अप हो रही हो और कंपनी के एसेट्स कम पड़ जाए, लायबिलिटी ज्यादा हो, तो बाकी का डिफरेंस शेयर होल्डर्स ने पे करना है, लेकिन किस हद तक डिपेंड करता है टाइप ऑफ कंपनी कौन सी है। लिमिटेड बाय शेयर है तो हर शेयर होल्डर ने उतनी अमाउंट पे करनी है जितनी अनपेड है उसके शेयर पे। 4 रुपए अनपेड है तो 4 रुपए पर शेयर के हिसाब से पे करनी है, 2 रुपए अनपेड है तो 2 रुपए पर शेयर के हिसाब से पे करनी है। और अगर शेयर फुली पेड है फिर जीरो, कोई पैसा नहीं अदा करना। ये लिमिटेड बाय शेयर समझ आ गया? और अगर कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है तो इसमें लिमिटेड बाय गारंटी में शेयर होल्डर ने गारंटी, असल में एक बात बताऊं आपको, एक जगह पे मैं सुन रहा था, ये जो लिमिटेड बाय शेयर है ना, ये कंसेप्ट गैर इस्लामी है। गैर इस्लामी कैसे है? इस्लाम में ये है, आपने अगर किसी से उधार लिया ना तो आप उसको वापस अदा करने के पाबंद है, आपने उसे अदा करना ही करना है, चाहे बिजनेस के लिए लें चाहे घर की जरूरत पूरी करने के लिए, जिससे भी उधार लिया उसे वापस करना ही करना है। लेकिन लिमिटेड बाय शेयर का कंसेप्ट क्या बता रहा है कि अगर मा-, अब देखिए कंपनी ने जाहिर है अल्टीमेटली तो शेयर होल्डर्स कंपनी के मालिक हैं, तो मालिकान ने कंपनी के थ्रू किसी बंदे से उधार लिया और बिजनेस नहीं चला, तो लिमिटेड बाय शेयर के कंसेप्ट के मुताबिक अगर शेयर पार्टली पेड है तो ये सिर्फ उतना हिस्सा अदा करने के पाबंद है जो अनपेड शेयर है, और फुली पेड है तो कुछ भी अदा नहीं करेंगे। इसका मतलब यह है कि आपने कर्ज अदा नहीं किया। लिमिटेड बाय शेयर में ये पॉसिबिलिटी है कि आपने लोगों से कर्ज लिया हो और वो कर्ज अदा ना, ला नहीं बना, लेकिन ला नहीं करता, लेकिन इस्लाम कहता है भाई आपने जिनसे कर्ज लिया वो तो लाजमी, कर्ज तो शहीद को माफ नहीं, लाजमी अदा कर। तो फिर इस पे थोड़ी सी वेरिएशन लाते हुए शायद, शायद मेरा अपना ख्याल है, एक और कंसेप्ट निकाला गया लिमिटेड बाय गारंटी का, जिसमें मेंबर्स ने कहा कि जी हम गारंटी देते हैं, मेमोरेंडम पे लिख दिया जाता, हम गारंटी देते हैं कि अगर कंपनी वाइंड अप हुई, वाइंड अप हुई और इसके, अ, एसेट्स कम लाइबिलिटी ज्यादा हुई तो बाकी की लाइबिलिटी जो है वो हम अदा करेंगे, लेकिन कितनी वो लिख दिया जाता है। मिस्टर ए ने कहा मैं दस लाख तक, मिस्टर बी ने कहा मैं बीस लाख तक अदा करूंगा, मिस्टर सी ने कहा मैं पचास लाख तक अदा करूंगा। इसका मतलब है लिमिटेड बाय शेयर में तो एक तरह से शेयर होल्डर ने कहा था भाई हम एक आना भी नहीं देंगे, क्योंकि नॉर्मली आपको पता है आजकल फुली पेड शेयर इशू होते हैं। लिमिटेड बाय गारंटी ने फिर भी मेंबर्स ने, शेयर होल्डर ने कुछ शर्म हया की, उन्होंने कहा नहीं, मेंबर जो हैं उन्होंने कहा नहीं, अ, हमारी जिम्मेदारी होती है, उधार लिया है वापस करना है, लेकिन कि, लेकिन उन्होंने एक लिमिट लगा दी और वो लिमिट हर मेंबर की अलग अलग होगी, सेम भी रख सकते हैं अलग अलग भी रख सकते हैं। जैसे लिमिटेड बाय शेयर में आपकी मर्जी है, हर शेयर होल्डर इक्वल शेयर भी रख सकता है हर मेंबर, और वो हो सकता है किसी के पास शेयर कम हो किसी के पास ज्यादा हो। इस तरह लिमिटेड बाय गारंटी में भी हो सकता है कि किसी मेंबर ने लाइबिलिटी कम रखी हो, किसी ने अपनी लाइबिलिटी ज्यादा रखी हो, ये हर मेंबर की, लेकिन इसमें भी लिमिट आ गई। इसका मतलब है अगर उस लिमिट से नीचे नीचे बैलेंस है तो वो अदा हो जाएगा, लावा नहीं होगा इससे ऊपर वाला। जैसे फर्ज कीजिए हमारी एग्जांपल में कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी थी अब, और उसके तीन मेंबर्स थे ए बी सी। ए ने कहा था मैं दस मिलियन पैसे अदा करूंगा, बी ने कहा था मैं पांच मिलियन अदा करूंगा, सी ने कहा था मैं तीन मिलियन अदा करूंगा। अब टोटल डेफिसिट आया बीस मिलियन का। ए कितने पैसे देगा? दस मिलियन, बी कितने? पांच, सी कितने? तीन। टोटल बैंक को कितने मिलेंगे? अस्सी तो डायरेक्ट कंपनी से मिल गए ना, अठारह मिलियन इनसे मिल जाएगा, दो मिलियन अभी भी बैंक को नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा।
ये लिमिटेड बाय शेयर और लिमिटेड बाय गारंटी में फर्क समझ आ गया? लिमिटेड बाय शेयर में शेयर होल्डर जो होते हैं, जितना पैसा उन्होंने, मेंबर्स ने जितना पैसा लगाना होता है, स्टार्ट में ही कंपनी में डाल देते हैं। और आजकल के हालात के मुताबिक फुली पेड शेयर होते हैं, तो जब कंपनी वाइंड अप हो रही हो तो इनकी लाइबिलिटी जीरो होती है। हाँ, अगर पार्टली पेड शेयर हो तो फिर जितनी अनपेड थी वो होगी। और कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी में क्या होता है कि मेंबर्स शुरू में पैसा नहीं डालते बिजनेस में, लेकिन कहते हैं अगर एंड में डेफिसिट हुआ तो हम पैसे डाल देंगे। लेकिन हर मेंबर ने जहन में रखेगा अहम point, company limited by guarantee में हर मेंबर ने मेमोरेंडम के अंदर अपने नाम के आगे लिखा होता है कि मैं इतनी अमाउंट की गारंटी देता हूं, दूसरा कहता है मैं इतनी अमाउंट की, तीसरा कहता है मैं इतनी अमाउंट की। अब देखिए ये भी थोड़ा थोड़ा गैर शरई लग रहा है ना, कैसे कि अगर तो गारंटी के अमाउंट के नीचे नीचे डेट हो गया तो फिर तो चले शरई तकाजे पूरे हो गए, लेकिन अगर जो अनपेड डेट है वो ज्यादा हुआ और गारंटीड की अमाउंट कम हुई तो फिर जाहिर है बाकी का दो मिलियन बैंक को नुकसान। और अनलिमिटेड कंपनी कौन सी होगी? ऐसी कंपनी जिसमें मेंबर्स कहते हैं भाई जितना भी बेफिक्र रहो, जितना भी तुम्हारा डेट बनेगा ना शॉर्टफॉल हुआ हम अदा करेंगे। तो अगर अनलिमिटेड लाइबिलिटी वाली कंपनी हो और इसमें 20 मिलियन का शॉर्टफॉल आ जाए तो मेंबर्स ने बैंक को कितने पैसे देने हैं? सारे के सारे 20 मिलियन थे। तो ये लग रहा है कि ये शरई तकाजों के ऐन मुताबिक है अनलिमिटेड कंपनी। लेकिन अगर अब इंसान के लिए लालच आ जाती है इंसान में, तो जो बिजनेसमैन है वो ये पसंद करते हैं। आप खुद बताएं, अगर आप बिजनेसमैन हो और सिर्फ पैसों को सामने रख के फैसला करें, फर्ज कीजिए थोड़ी देर के लिए, आपके लिए इन तीनों में से कौन सी वाली ऑप्शन सबसे अच्छी है? इन तीनों में लिमिटेड बाय शेयर, क्योंकि इसमें आपको खतरा नहीं है। आपको पता है कि आपने जितने के शेयर खरीदने के लिए पैसे दे दिए, ज्यादा से ज्यादा वही डूबेंगे, आपको अपनी जेब से पैसे नहीं देने पड़ेंगे। और दूसरे नंबर पे कौन सी ऑप्शन बेहतर है? लिमिटेड बाय गारंटी, क्योंकि आप कहेंगे अगर पैसे अदा करने भी पड़ गए ना तो जितने मैंने कमिटमेंट की हुई ना उतने पैसे देने पड़ेंगे, उससे ज्यादा नहीं मुझे देने पड़ेंगे। और less preferred financial point of view से अनलिमिटेड, आपको पता है कि जितनी भी लाइबिलिटी अनपेड हुई सारी की सारी आपको चाहे घर से पैसे क्यों ना लाने पड़े। इसीलिए आपको अपने इर्द गिर्द सबसे ज्यादा टाइप ऑफ कंपनीज कौन सी वाली मिलेंगी? लिमिटेड बाय शेयर। इक्का दुक्का चंद एक मिलेंगी लिमिटेड बाय गारंटी, और अनलिमिटेड तो आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगी ना। हमारे भी कंसेप्ट जो हैं वो ज्यादातर लिमिटेड बाय शेयर पे। अब खुद बताइए, जैसे मैंने यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था, कंपनी लॉ में कुछ प्रोविजन लिमिटेड बाय शेयर पे अप्लाई होती हैं, कुछ लिमिटेड बाय गारंटी पे, कुछ अनलिमिटेड पे। सबसे ज्यादा प्रोविजन किस पे अप्लाई होती है भला? लिमिटेड बाय शेयर पे। सबसे ज्यादा टाइप ऑफ कंपनीज भी यही है। फिर दूसरे नंबर पे लिमिटेड बाय गारंटी, और तीसरे नंबर पे अनलिमिटेड। ठीक। अच्छा एक चीज मुझे बताएं, क्या ऐसा पॉसिबल है कि कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी भी हो और उसका शेयर कैपिटल भी हो?
तो उसे किधर क्लासीफाई करेंगे, लिमिटेड बाय शेयर में क्या लिमिटेड बाय गारंटी में? हाँ, लॉ कहता है उसे लिमिटेड बाय गारंटी में लिखना है। Limited by guarantee having share capital कहते हैं उसको, उसे limited by share having guarantee नहीं कहते, क्या कहते हैं? हैविंग शेयर कैपिटल, ठीक है। उस सूरत में दोनों तरह की फिर लायबिलिटी हो जाएगी, शेयर के लिहाज से भी और गारंटी के लिहाज से भी। जी, ये थी हमारी क्लासिफिकेशन। चूंकि कंसेप्ट हमारा स्टार्ट है तो शायद आपको ये कंसेप्ट कुछ थोड़े से टेक्निकल या मुश्किल लग रहे हों, ठीक है, लेकिन आप तसल्ली से पढ़िए, समझिए, इंशाल्लाह जैसे जैसे आगे चलते जाएंगे, खासतौर पर जब क्वेश्चन डिस्कस कर रहे होंगे ना, उसमें भी कंसेप्ट को बहाने से रिवाइज करूंगा तो कंसेप्ट जहन में बैठना शुरू हो जाएंगे। इंशाल्लाह ये चैप्टर जब कंप्लीट होगा तो ये कंसेप्ट जितनी भी टाइप्स ऑफ कंपनीज है आपकी इसके ऊपर ग्रिप होगी। लेकिन अभी भी अगर आपने लेक्चर ध्यान से सुना और उसके बाद पढ़ लेते हैं, जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव 2 है, जितना मैंने पढ़ाया कंप्लीट नहीं पढ़ा सका, ठीक है, जितना मैंने पढ़ाया उतना पढ़ लेते हैं तो मेरा ख्याल है कि समझ आपको आ जाएगी। आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़।